प्रदेश में बीते एक सप्ता से शीत लहर और गने कोहरे का प्रकोब देखने को मिला पाड़ों पर हो रही बर्फबारी और पक्षिमी विछोब के चलते रात के तापमान में भी लगातार गिरावट दर्च की जा रही है बीती रात करीब आधा दर्जन जिलों का पारा पांच डिग्री के नीचे दर्च किया गया तो वहीं प्रदेश के जादातर जिलों में पारा आठ डिग्री के नीचे ही दर्च किया गया बीती रात प्रदेश के माउंट आबू में निम्तम तापमान माइनस 2.5 डिग्री सेल्सियस और चूरू में माइनस 0.3 डिग्री सेल्सियस दर्च किया गया बाराल मौसम विभा के अनुसार आगामी 21 दिसम्बर तक प्रदेश के 8 जिलों में औरेंज अलर्ट तो वहीं प्रदेश के 27 जिलों में येलो अलर्ट जारी किया गया है बहुसम विवाग के चैपूर निदेशक रादेश्याम शर्मा ने बताया कि आगामी 4-5 दिनों में प्रदेश के कई जिलों में पारा 1-2 डिगरी तक पहुँचने की भी संबावना है पिछले 24 घंटों में सबसे कम निवनतम तापमान माउंट आबो में माइनस 2.5 डिगरी सेल्चियस दर जुआ है जबकि चूरू में भी पारा जमाव बिंदू से नीचे माइनस 0.3 डिगरी सेल्चियस दर जुआ है यानि की उत्तरी और उत्तरपस्चिमी राजस्थान के जादातर भागों में cold wave to severe cold wave की परिस्तिती बनी होई है आगामी 48 घंटों तक राजस्थान में cold wave और कहीं कहीं severe cold wave की परिस्तिती बनी रहेगी हालांकि दिन में धूप खिली रहने और नौर्धरली विंड्स का असर कम होने की वज़े से अधिक्तम ताप पान में हलकी बड़ोतरी होने की संभावना है यानि कल से दिन में cold day की परिस्तिती नहीं रहने की संभावना है इसके अलावा wind pattern change होने से उत्री और उत्रपस्चिमी राजस्थान में चल रहा है dense fog का spell भी देखने को मिलने की संभावना काफी कम है तो मौसम के अंदर जैपूर ने अगले तीन दिनों के लिए राजस्थान में कहीं कहीं cold wave की परिस्तिती होने की जेतावनी जारी की है इसके अलावा 21 दिसंबर से राजस्थान में तापमान में दो से तीन दिगरी तक की बड़ोतरी होने की संभावना है यानि cold wave से निजाथ मिल सकता है पहाडों में हो रही बरभारी राजस्थान में चल रही शीत लहर के चलते तापमान में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है बीती रात माउंट आबू में माइनस 2.5 तो चुरू में माइनस 0.3 डिगरी पारा दर्ज किया गया कैमरा परसन रामकिशन सैनी के साथ रिशाप पांडे एवन टीवी नियूस जैपूर